हेलो गाइज वल्कम बैक तो माई चनल तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आयो राजमा की सबजी तो चलो बीना टाइम भी इसकी रेसिपी स्टाट कर लेते हैं तो सबसे बेले राजमा ले ले लेना है उसमें डाल देना है एक कला जितना पानी फिर डाल देंगे इसके छाहागाए आजमा तो आजमा बीन सीचा सिट्याने तक अच्छे से पका लेंगे ताकि राजमा एकदम अच्य से बोईल हो जाए फिर यापकड़ाई ले लेना है कड़ाई में डाल देना है और जब गरम कर लेना है और जब ऑईल शोड़े घरम हो जाएगा ना तो इसके इसके बाद यहां पर हम डाल रही हूं थोड़ा सा coconut powder जो कि आपको मार्केट में एक दम जिली मिल जाएगा अच्छे से mix कर लो और फिर यहां पर हम डाल देंगे एक एक कर सारे मसाले तो मसालों में मैं सबसे पहले इसके अंदर डाल रही हूं नमक स्वादनुसर इसके बाद इसमें डाल देना है धनिया पाउडर साथ में इसके अंदर डाल देना है हल्दी पाउडर और फिर लास्ट में इसके अंदर डाल देंगे रैचिली पाउडर रैचिली पाउडर आप अपने इसाब से डाल देना आपको जित्ती सपाइसी सब्जी ची ना उसी साब से लिग आपर थोड़ा से मैं पानी है एक्तम थोड़ा ही एड़ करना है तो फिर यह पो सीrices को करें और देंगे इस सब्सक्राइब उसके बाथ मैं डालगी और एक बडाफ राजमा वेख्या ओंते う no लेना जिस तर से मैं करते जा रहे हैं उसी तर से आपको भी कर लेना है और 5-6 मिनिट के लिए इसको एकदम अच्छा से पका लेंगे तो यहां पर देख सकते गाइस पास से 6 मिनिट हो गई है तो इसके बाद यहां पर मैं थोड़ा सा पानी और एड करती यह राजमा का बचा थी हमारी राजमा की सबजी बनकर रेडी हो गई है तो इसको गर्मा गरम रोटी के साथ सर्व करें और इंजोई करें तो इस तरह से आप राजमा की सबजी एक बार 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 बनाऊगे इतनी टेस्टी बनती है बहुत ही सिंपल तरीके से बन भी जाती है तो एक बार आप भी जरूड राइका ना ये वाले रेसे बीटी के गाइस enjoy